नमस्कार दोस्तों, Suruchi A1 Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं कैरी और लहसुन का बिना तेल का साल भर टिकने वाला अचार। आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कीजिएगा। यहाँ पे मैंने लहसुन लिया है तो सबसे पहले लहसुन को छील लेते हैं। तो सबसे पहले डंठल से कलियों को इस तरह से अलग कर लेंगे। छिलके निकालने के लिए मैं यहाँ पे चाकू का इस्तेमाल कर रही हूँ। दोनों साइड से थोड़ा सा कट लगाएंगे और छिलका आसानी से निकाल लेंगे इस तरह से। सभी इसके मैंने छिलके निकाल लिए हैं। यहाँ पे मैंने चार कैरी ली है, यानी कि कच्चे आम, और इनका वेट करीबन 900 ग्राम है। इन्हें मैंने अच्छे से धो लिया है और पोंछ के लिया है। अभी सबसे पहले इन्हें कट कर लेते हैं। तो डंठल निकाल के लेंगे और उसके बाद इसके छोटे-छोटे पीसेस करेंगे। कैरी के पीसेस आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े कर सकते हो। आपको छोटे पसंद है तो आप छोटे कीजिएगा या फिर बड़े भी कर सकते हो। तो इस तरह से मैंने इन्हें कट कर लिया है। तो इसी तरह से पूरी कैरी को कट कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक कैरी कट कर ली है और गुठली को साइड में निकाल लिया है। इसी तरह से बाकी बची हुई कैरियों को कट कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने चारों कैरियाँ कट कर ली है और कट करने के बाद यहाँ पे दो टाइप की कैरियाँ अंदर से निकली है, एक सफ़ेद वाली और दूसरी पीली वाली। चारों कैरियाँ बाहर से बहुत ज़्यादा सख्त थी तो भी दो कैरियाँ सफ़ेद निकली है और दो कैरियाँ पीली निकली है अंदर से। अचार साल भर के लिए स्टोर करना है तो यहाँ पे हमें अंदर से अच्छी सफ़ेद वाली कैरी ही लेनी है। अगर अंदर से पीली वाली कैरी होगी तो वह अचार साल भर स्टोर नहीं हो सकता और वह बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। अचार के लिए हम लेंगे हल्दी पाउडर, नमक। साल भर अचार स्टोर करने के लिए यहाँ पे हम कैरी वही लेंगे जो अंदर से अच्छी सफ़ेद हो। मिक्सिंग बाउल में डाल देंगे कटकी हुई कैरी जो अंदर से अच्छी सफ़ेद है। इसमें नमक डाल देंगे दो चम्मच के करीबन। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। नमक डालने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी छूट जाता है। अभी ऊपर से हमें इसमें थोड़ा भी पानी नहीं गिरने देना है। अभी मैं इसमें और आधा चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हल्दी पाउडर ऐड कर देते हैं आधा चम्मच। इसे मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे हल्दी पाउडर में और आधा चम्मच ऐड कर रही हूँ। इसे भी मिक्स कर लेते हैं। तो टोटल मैंने यहाँ पे एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड की है। लहसुन की कलियाँ डाल देते हैं पंद्रह से बीस। आप यहाँ पे लहसुन को अच्छे से बारीक कट करके भी डाल सकते हो। यहाँ पे तैयार है साल भर टिकने वाला कैरी और लहसुन का बिना तेल का अचार। इसे एक कांच की बॉटल में भर लेते हैं। आप इसे एयरटाइट कंटेनर में भी भर सकते हो।
इसे स्टोर करते समय आपको यह ध्यान रखना है कि कांच की बॉटल या फिर एयरटाइट कंटेनर गीला नहीं होना चाहिए थोड़ा भी। और इसे निकालते समय जो चम्मच ले वो हमेशा सूखा ही ले, थोड़ा भी गीला हुआ तो यह अचार जल्दी ख़राब हो जाएगा। इस अचार को हर रोज़ इस तरह से एक बार मिक्स करना है ताकि यह सभी जगह से अच्छे से गल जाए। यह अचार बनाने के बाद तीन से चार दिन बाद आप इसे खाइएगा ताकि इसका स्वाद बहुत अच्छा आ जाएगा तब तक। जो करिया अंदर से पीली निकली थी उसका भी अचार बना लेते हैं। इन करियों का अचार हम अलग से बनाएँगे क्योंकि जो सफ़ेद वाली करिया थी अंदर से उसका अचार साल भर टिकता है, लेकिन यह पीली वाली करियों का अचार सिर्फ़ एक दो महीने के लिए ही टिकता है। मिक्सिंग बाउल में डाल देते हैं पीली वाली करी के पीसेस। मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच डाल दिया है हल्दी पाउडर और दो चम्मच डाल दिया है नमक। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें डाल देते हैं लहसुन की कलियाँ। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। पीली करियों का अचार एक से दो महीने तक अच्छा रहेगा। हम इसे एयरटाइट कंटेनर में भर के रखेंगे और इसे रोज़ अच्छे से मिक्स करना है। तो आज हमने देखा करी और लहसुन का बिना तेल का अचार। हम इसे कैसे स्टोर कर सकते हैं और अगर कैरी पीली निकली तो उसका अलग से अचार बनाना है, यह बात ध्यान में रखिए। अगर आप सफ़ेद करी और पीली करी का साथ में ही अचार बनाओगे तो वो ज़्यादा दिन नहीं टिकेगा। यह अचार आप रोटी, पराठा, दाल चावल या फिर खिचड़ी या फिर चपाती के साथ खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी लगता है यह अचार। आपको यह अचार अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमें कमेंट कीजिए और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.